देखिए doston, ये मेरा झालर लगभग पाँच से छः साल पुराना है। वैसे तो काम सही प्रकार से करता है, यानी इस झालर की सभी एलईडियाँ सही प्रकार से जलती हैं, लेकिन इस झालर का जो controller है ये काम नहीं करता है। यदि मैं इस स्विच को दबाता हूँ तब भी इन झालर की लड़ियों में कोई फंक्शन नहीं होगा। देख सकते हैं, चाहे मैं इस स्विच को कितना भी दबा रहा हूँ, लेकिन इस झालर की लड़ियों में कोई फंक्शन नहीं हो रहा है। ये फंक्शन कर भी रही हैं तो अपने आप ही कर रही हैं, लेकिन दबाने से कोई फंक्शन नहीं हो रहा है। तो यदि आपके पास भी इस तरह की फंक्शन वाली कोई झालर की लड़ी है जिसके controller का स्विच काम नहीं कर रहा है, तो आज की इस video को पूरा और ध्यान से देखिए, ताकि आप लोग भी अपने झालर की लड़ी का controller खुद से ही घर पे रिपेयर कर सकें। तो चलिए देखते हैं कि झालर के controller का स्विच क्यों नहीं काम कर रहा है और इसे कैसे रिपेयर करेंगे। देखिए, यदि आपके पास भी इस तरह का फंक्शन वाला झालर की लड़ी है तो उसके अंदर में इस तरह का controller निकलेगा। हालांकि जो नए तरह के फंक्शन वाली झालर की लड़ियाँ आ रही हैं उनमें एक controller कुछ अलग दिया होता है, लेकिन ये स्विच सभी में लगा होता है। बेशक उनमें एक कंपोनेंट अलग हो, लेकिन स्विच पक्का होगा। दरअसल ये झालर की लड़ी पाँच से छः साल पुरानी हो गई है, जिसकी वजह से इसका ये स्विच ख़राब हो गया है। यदि हम इस सर्किट को उल्टा करते हैं तो आप देखेंगे इसके स्विच में चार पिन लगे होते हैं, एक, दो, तीन और चार, जिसमें से एक पिन बिल्कुल खाली है, इसमें कोई भी कनेक्शन नहीं किया गया है। और दूसरा पिन यहाँ है जो कि यहाँ से होते हुए यहाँ जाता है, और तीसरा और चौथा पिन दोनों एक ही में शॉर्ट हैं। यदि आप ध्यान से देखेंगे और सोचेंगे तो आपको केवल इन्हीं दोनों को बार-बार टच कराना है, क्योंकि इस स्विच का ये दोनों लेग आपस में टच हैं, तो इनको हमें टच कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये वाला बिल्कुल फ्री है, इसमें कोई भी कनेक्शन नहीं है। तो इसका मतलब यही है कि केवल हमें इनको इनको बार-बार टच कराना है तो ये controller काम करेगा। चलिए मैं आप लोगों को एक बार दिखाता हूँ कि यदि हम इसे इस तरीके से टच करते हैं तो क्या इनका फंक्शन चेंज होता है कि नहीं। आप ध्यान दीजिएगा, केवल मैं यहाँ पे टच कराऊंगा तो इनका फंक्शन चेंज होगा। इन दोनों लेग में हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा इसमें आप क्या जुगाड़ लगा सकते हैं। देखिए, ये झालर की लड़ियाँ लगातार जल रही हैं। यदि मैं यहाँ पे टच करता हूँ तो देखिए, देख रहे हैं इनका फंक्शन देखिए चेंज हो रहा है। केवल हम इन दोनों लेग में इस तरीके से टच करा रहे हैं तो इन झालर की लड़ियों का फंक्शन चेंज हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यदि हम इसमें कोई ऐसा जुगाड़ फिट करते हैं कि इन दोनों पॉइंट को हम बार बार टच करा दें तो ये झालर की लड़ियाँ आपके हिसाब से फंक्शन करेंगी। तो इसे सही करने का तरीका तो ये है कि इसका ये जो स्विच है, इस स्विच को ही हम चेंज कर दें तो ये कंट्रोलर सही हो जाएगा। और दूसरा तरीका ये है कि हमें यहाँ पे केवल दो ही पॉइंट को टच कराना है तो हम क्या कर सकते हैं, इस तरह का, देखिए इस तरह का एक स्विच यहाँ पे लगा सकते हैं, यहाँ पे, और इस स्विच के दोनों पॉइंट को हम यहाँ पे सोल्डिंग कर देंगे। उसके बाद जब चाहें तब इस स्विच को हम इस तरीके से, तो ये झालर की लड़ियाँ सही प्रकार से फंक्शन करेंगी। लेकिन मेरे पास इसका एक स्विच है, देखिए ये है, जो कि मुझे तीन रुपये का मिला है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसी स्विच को इस कंट्रोलर में लगाएंगे। तो सबसे पहले हम इस कंट्रोलर से पुराने वाले स्विच को निकाल देते हैं, उसके बाद इसके जगह पे इस स्विच को लगा देंगे। थोड़ा सा आपको सावधानी से निकालना है कि ये कहीं टूटे ना। देखिए ये पुराना वाला स्विच हमने निकाल लिया है। अब हम इस नए वाले स्विच को कंट्रोलर में लगा देंगे और नए वाले स्विच को कंट्रोलर में लगाना बिल्कुल आसान है। कंट्रोलर में जहाँ से हमने पुराना स्विच निकाला है वहाँ पे बिल्कुल बारीक बारीक सा चार छेद बना है और इस नए वाले स्विच में भी चार पिन है। तो इस स्विच के चारों पिन को उस छेद में डालकर हल्का सा दबा कर रखेंगे और कंट्रोलर के पीछे साइड में सोल्डरिंग आयरन से हल्का सा गर्म करेंगे तो ये अंदर घुस जाएगा। चारों पिन अंदर आने के बाद थोड़ा थोड़ा और रांगा लगा देते हैं ताकि ये बिल्कुल मजबूत हो जाए, यहाँ से कहीं हिले नहीं। तो देखिए हमने स्विच को सही प्रकार से लगा दिया है। अब चलिए इसका हम टेस्टिंग कर लेते हैं। हम इसके प्लग को बिजली के बोर्ड में लगाते हैं और स्विच को ऑन करेंगे। देखिए ये झालर जल गया। अब हम इसके स्विच को दबा कर देखते हैं कि ये काम कर रहा है कि नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जब मैं इसके स्विच को दबा रहा हूँ तो इस झालर का फंक्शन चेंज हो रहा है, यानी अभी इसका स्विच ठीक हो गया है। अब चलिए इस कंट्रोलर को हम इसके डब्बे में पैक कर देते हैं और डब्बे में पैक करने के बाद दोबारा से हम चेक करेंगे। तो देखिए डब्बे में पैक करने के बाद भी इस झालर का फंक्शन बिल्कुल सही प्रकार से काम कर रहा है, यानी अभी इस झालर का controller बिल्कुल ठीक हो गया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग भी अपने झालर के controller के स्विच को चेंज कर सकते हैं। तो ये जुगाड़ कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली video में। video dekhne ke liye बहुत बहुत धन्यवाद।